फर्स्ट ईयर ऑनर्स के प्यारे बच्चों, मानव भूगोल के क्षेत्र और परिभाषा के बारे में हम बात कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं मानव भूगोल का अन्य विज्ञानों से संबंध किस तरह से होता है। तो अब आप देखिए कि मानव भूगोल का अन्य विज्ञानों से जो संबंध है तो पहले सबसे पहले हम जैसे बात करें कि history is a geography of time wherever geography is a history of places. ये विद्वान शर्मा जी थे जिन्होंने 2002 में ये बात कही थी कि मानव भूगोल एक गत्यात्मक अध्ययन है। भौतिक तथा सांस्कृतिक वातावरण में सदैव परिवर्तन होते रहते हैं, जहाँ स्वयं मनुष्य इस नियम से अलग नहीं है। वातावरण के परिवर्तनों में भौतिक तथा रासायनिक शक्तियाँ ही सम्मिलित नहीं है, बल्कि समस्त प्राणी और विशेषतः मानवीय शक्तियाँ भी सम्मिलित हैं। क्योंकि मनुष्य एवं उसका वातावरण दोनों ही परिवर्तनशील हैं, अतः इनका पारस्परिक संबंध जो भी है वह मानव भूगोल का अध्ययन क्षेत्र है। यह हम पहले बात कर चुके हैं। तो परिवर्तनशील एक और परिवर्तन हो जाने से और दूसरी ओर इसकी प्रतिक्रिया होना स्वाभाविक है। यानी मानव भूगोल के अध्ययन में जो हम आ, समायोजन, परिवर्तन, क्रियाशीलता ये सब पढ़ते हैं, ये भौतिक तथा रासायनिक शक्तियों के आधार पर ही नहीं होता, बल्कि मानवीय शक्तियाँ भी इसमें बराबर शामिल होती हैं और प्रत्येक परिवर्तन में उत्तरदायी होती हैं। एक तथ्य यहाँ पर एक और स्पष्ट करना उचित है कि भूगोल के विद्वानों ने भूगोल के दो स्पष्ट अंग स्वीकार कर लिए हैं, पहला भौतिक भूगोल, दूसरा मानव भूगोल। अब यह विभाजन अध्ययन की सरलता और दोनों के बीच ठीक-ठीक संबंध जानने के लिए किया गया है। हमारा उद्देश्य है कि इन दोनों शाखाओं के विशद अध्ययन को जोड़ने का प्रयास करें, क्योंकि ये दोनों शाखाएँ एक दूसरे से इतनी अधिक भिन्न नहीं है। क्योंकि प्रकृति जितना मनुष्य के लिए ज़रूरी है, उतना ही मनुष्य भी प्रकृति के लिए आवश्यक है, क्योंकि प्रकृति की सारी जो परिवर्तन हमें आज दिखाई देते हैं वो मनुष्य की क्रियाशीलता और समायोजन के कारण ही संभव हुए हैं। तो ये एक दूसरे से इतने ज़्यादा भिन्न नहीं है, एक दूसरे से बहुत ज़्यादा संबंधित हैं। मानव भूगोल का भौतिक भूगोल से वही संबंध है जो एक पेड़ का फल से होता है, यानी पेड़ है तभी फल है।
और फल में जो बीज है उसी से पेड़ बनता है। तो ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के लिए पूरक हो गई। इसी संदर्भ में मानव भूगोल का एक अन्य विज्ञानों से संबंध की व्याख्या नेक्स्ट मैं कर रही हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे मानव भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान। प्राकृतिक विज्ञान मतलब आपका भौतिक जितने भी वैज्ञानिक विज्ञान हैं, जैसे भूगर्भ विज्ञान है, जो कि सीधे प्रकृति से संबंध रखते हैं। तो प्रदेशों की भू आकृतियाँ, पर्वतों, मैदानों, घाटियों आदि का मानव विकास से सीधा संबंध होता है। इसके अतिरिक्त प्राकृतिक संसाधनों में खनिज पदार्थों का भी मुख्य स्थान होता है। इसीलिए मानव भूगोल में इन दोनों तत्वों अर्थात भूमि की बनावट और भू आकृतियाँ तथा शैलों और खनिज पदार्थों का अध्ययन होता है। भू आकृतियों तथा शैलों और खनिज पदार्थों का मूल अध्ययन भूविज्ञान अर्थात भूम्याकार का विषय है। इसलिए मानव भूगोल का भूगर्भ शास्त्र से सीधा संबंध होता है, क्योंकि जैसी भूमि होगी मानव का जीवन भी उसी के अनुकूल होगा और जितने खनिज पदार्थ उपलब्ध होंगे उतना ही मानव का आर्थिक आधार मजबूत होगा। दूसरा है मानव भूगोल और ऋतु तथा जलवायु विज्ञान। मनुष्य के भोजन, वस्त्र, मकान आदि सब किस प्रकार के बनेंगे और किन फसलों की खेती वो करेगा, कहाँ अधिक स्वास्थ्यपूर्ण और सुविधापूर्वक जीवन यापन करेगा, इन सब बातों को निश्चित करने में जलवायु का सीधा सीधा हाथ होता है या सबसे महत्वपूर्ण जलवायु ही होती है जो मानव के जीवन को प्रभावित करती है। अब यहाँ मैं आपको एक दो एग्जाम्पल दे देती हूँ कि जैसे आप देखते हैं कि तीन भाग में यदि हम भू आकृति को बांट लें कि पहाड़, समतल मैदान और तटीय क्षेत्र। अब तीनों ही जगह पर रहने वाले मानव को यदि आप देखेंगे तो उनके रहन सहन में, उनके मकानों की बनावट में, उनके खुद के वस्त्रों में, उनकी खान पान में, सभी में उस क्षेत्र का महत्व दिखाई देता है। जैसे आप पहाड़ों की तरफ देखेंगे, वहाँ जाएंगे तो वहाँ के लोग हमेशा ठंड में रहते हैं और अधिक श्रम करते हैं, अधिक मेहनती होते हैं, क्योंकि उनको रेगुलर अपनी जीवन की जो आवश्यक वस्तुएँ हैं, उनको लेने के लिए ही पहाड़ों पर उतरना और चढ़ना पड़ता है। तो वहाँ पर लोग की ऊँचा कद थोड़ा छोटा देखने को मिलता है। शरीर संगठित होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग शरीर के पहाड़ी लोग होते हैं। उनका खान पान भी आप देखेंगे तो जितना भी खान पान वो खाते हैं उसमें गर्मी की चीज़ें ज़्यादा होती हैं क्योंकि वहाँ ठंड अधिक पड़ती है। अब मैदानी भाग में आएँगे तो मैदानी भाग में चूँकि सब कुछ समतल है, बड़ी आसानी से उपलब्ध है, तो मैदान का व्यक्ति जो होता है वो बहुत एक तरह से आलसी भी होता है। दिन में उसको आ, सोना भी होता है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि जब सारी चीज़ें बड़े आसानी से मिल जाती हैं तो वो ज़्यादा मेहनत नहीं करता है। इसीलिए मैदानी क्षेत्रों के लोगों को आलसी भी कहा जाता है। अब घरों की बनावट आप देखेंगे तो पहाड़ों में आप देखेंगे कि सब इस तरह के छतें बनाई जाती हैं जहाँ पानी रुके नहीं, बर्फ़ रुके नहीं, फिसल कर नीचे गिर जाए। तो उनकी झोंपड़ियाँ, घर की छतें हमेशा तिरछी तिरछी छत वाली होती हैं, जिन पर पानी और बर्फ़ ना रुके। जबकि मैदानी भागों में जो छत होती है वो बिल्कुल सिंपल समतल भाग रूप में बनाई जाती है। तटीय क्षेत्रों में आप देखेंगे तो वहाँ अच्छे नाविक आपको व्यक्ति मिलेंगे, क्योंकि वहाँ पर मत्स्य पालन, मछली पालन का व्यवसाय सबसे ज़्यादा किया जाता है। उनके खान पान में भी मछली का महत्वपूर्ण स्थान होता है और वो लोग चूँकि लगातार समुद्र तटीय क्षेत्रों में रहते हैं और एक स्थान से दूसरे स्थान जाने पर नाव चलाते हैं तो उनके हाथ बहुत मजबूत होते हैं और वो एक अच्छे नाविक के रूप में दिखाई देते हैं। मनुष्य की जो प्रतिदिन की क्रियाएँ होती हैं उस पर ऋतु का बड़ा प्रभाव पड़ता है। जलवायु के अनुसार विभिन्न प्रदेशों की वनस्पति, जीव जंतु होते हैं, यानी ठंडे क्षेत्रों के जो जीव जंतु होंगे वो बड़े बड़े फर वाले होंगे, उनके लंबे लंबे बाल होते हैं। और मैदानी भागों के जो पशु होते हैं वो प्राय बिना बालों वाले या बहुत कम बालों वाले देखने को मिलते हैं। अब आप वहाँ जब पहाड़ों में जाएंगे तो आप देखेंगे याक, लंबे लंबे बाल, आंखों तक में उनके लंबे लंबे बाल दिखाई देते हैं, जबकि ऐसा कोई भी जीव आपको मैदानी भागों में दिखाई नहीं देगा। इसलिए मानव भूगोल के अध्ययन में ऋतु और जलवायु का विशेष आधार होता है। अतः मानव भूगोल का ऋतु और जलवायु विज्ञान से भी बहुत घनिष्ठ संबंध होता है। अब आते हैं मानव भूगोल और मृदा विज्ञान।
संसार भर के सभी मनुष्यों को भोजन मृदा से प्राप्त होता है, क्योंकि मनुष्य या तो शाकाहारी होगा या तो मांसाहारी होगा। जिसका भोजन शाकाहारी होता है उसके लिए खेती की फ़सलें और बगीचों के फल मृदा में ही पैदा होते हैं। और मांसाहारी मनुष्यों का भोजन जिन पशुओं से प्राप्त होता है वे पशु घास आदि वनस्पति ही खाते हैं और वनस्पति मिट्टी से पैदा होती है। तो ये एक दूसरे से सह संबंधित हो गए कि मनुष्य के भोजन पर सीधा सीधा प्रभाव आपके मृदा का पड़ता है, चाहे वो कृषि उपजे उत्पादन करने वाला हो या पशुपालन का कार्य हो। तो मनुष्य का भोजन प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से मृदा से ही प्राप्त होता है। कम उपजाऊ मिट्टी को मनुष्य खाद देकर उसको उपजाऊ बना लेता है और खेती की फ़सलों में हेर फेर करके मिट्टी के उपजाऊपन को कायम रखता है। विभिन्न प्रकार की फ़सलों के लिए विभिन्न प्रकार की मिट्टियाँ या खाद आवश्यक होते हैं। इस प्रकार भोजन सामग्री उत्पन्न करने वाली मिट्टियों का अध्ययन मानव भूगोल का मूल रूप में मृदा विज्ञान का विषय है, इसलिए मानव भूगोल का इस विषय से भी घनिष्ठ संबंध होता है। फिर उसके बाद है आपका मानव भूगोल और पादप विज्ञान यानी वनस्पति। मनुष्य के जीवन में वनस्पति का महत्वपूर्ण स्थान है। वनों से केवल मकान बनाने की लकड़ी और जलाने का ईंधन ही नहीं मिलता, वरन कल कारखानों के उद्योगों और उनके लिए अनेक प्रकार के कच्चे माल भी वनों से प्राप्त होते हैं। वनों के द्वारा बाढ़ और मिट्टी की कटान को रोका जाता है। वन ही हैं जो आपकी फर्नीचर उद्योग जिस पर आधारित है। वन ही है जहाँ विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियाँ मान मानव के स्वास्थ्य के लिए जो लाभदायक हैं वो सब मिलती हैं। तो वनस्पति भूगोल का अध्ययन भी बहुत महत्वपूर्ण है। घास के मैदानों और अर्ध मरुस्थलों में मनुष्यों को बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन प्राप्त होते हैं। वनस्पति का मनुष्य के जीवन से गहरा संबंध रहा है। मानव भूगोल में वनस्पति प्रदेशों का अध्ययन होता है, इसलिए मानव भूगोल का संबंध पादप विज्ञान से भी है। अब यहाँ मैं ये कहना चाहूँगी कि ये सारे हमने लिए हैं भौतिक विज्ञान, जिनमें सारा सीधा प्रकृति से संबंधित है, चाहे वो वनस्पति हो, मृदा हो, आपकी ढाल हो।
मनुष्य का जीवन में केवल तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा आवश्यक होती हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। और ये तीनों ही चीज़ें पृथ्वी से संबंधित होती हैं। तीनों ही चीज़ों के लिए मानव पृथ्वी पर ही आधारित होता है, क्योंकि मकान बनाने के लिए भी ज़मीन चाहिए, फ़सल उत्पादित करने के लिए भी ज़मीन चाहिए और फ़सलों के उत्पादन के बाद ही आपके वस्त्रों का निर्माण होता है। तो मनुष्य की जो मूलभूत आवश्यकताएँ हैं, वो आपके ये जो भौतिक विज्ञान है, यही पूरी करते हैं। तो मनुष्य के जीवन में ये भौतिक विज्ञान बहुत महत्व रखते हैं और मानव भूगोल में इनका अध्ययन करना बहुत ही ज़रूरी समझा गया। इसलिए इन सभी विज्ञानों से मानव भूगोल को जोड़ते हुए मानव भूगोल का अध्ययन किया गया। यहाँ मैं इसको भौतिक विज्ञान वाले विषय को समाप्त कर रही हूँ। आगे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सामाजिक विज्ञानों के बारे में बताऊँगी कि मनुष्य आगे अपने जीवन में किस तरह से सामाजिक विज्ञानों से मानव भूगोल संबंधित है। धन्यवाद।